आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how pollution, chemicals, radiation affect your sperm quality. करेगी कुछ नहीं। Hi everyone, Dr Jay Mehta here. कोई भी मेगा मेट्रो सिटी में रहने वाले बंदे को एक कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत Pollution है मेरी सिटी में, स्पेशली बॉम्बे, स्पेशली दिल्ली। ये दो सिटीज़ के लिए तो आप भूल ही जाओ। नॉर्मली आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, whenever there is an environmental toxicity, कोई भी प्रकार का Pollution, Chemicals, radioactive hazards, ये सब चीज़ का मेन लफड़ा क्या है? जब कभी भी Environmental toxicity बढ़ती है, ये सारे जो Chemicals रहते हैं ये पार्टिकुलेट मैटर रहते हैं। मतलब आप जब कुछ भी चीज़ ब्रीद इन करते हो, आपको नहीं समझने वाला है ओ पीवीसी अंदर गया, ओ कोई खराब पार्टिकल अंदर गया। These are particulate matter. ये छोटे Size के मॉलिक्यूल्स रहते हैं जो Diluted रहते हैं एयर में। When you breathe in that air, body उसको absorb कर लिया। एक बार Body ने उस चीज को absorb कर लिया, फिर होता क्या है, you know, उसमें से बहुत सारे ऐसे हानिकारक पदार्थ, हानिकारक Chemicals रहते हैं जो Body के Cells को जाके Stick हो जाते हैं। जब वो Body के Cells को Stick हो जाते हैं तब जाके एक चीज सिक्रीट करते हैं जिसे बोलते हैं Free Oxygen Radical. ये वर्ड रट लो, free oxygen radical. Free oxygen radicals को लड़ने की क्षमता स्पर्म में बहुत कम रहती। अब आप पूछोगे ये नाइंसाफी है, गलत बात। स्पर्म में Free Oxygen Radical से लड़ने की क्षमता कम इसके लिए है क्योंकि जो स्पर्म का हेड है, हमने हमारे काफी वीडियोस में स्पर्म का हेड दिखता कैसे ये दिखाया है, वहां पे सिर्फ न्यूक्लियस मतलब डीएनए का कॉन्सेंट्रेशन, साइटोप्लाज्म मतलब हीलिंग के जो सारे ऑर्गेनल्स है उसका कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम रहता है स्पर्म के सेल। इसीलिए अगर कोई भी बैड एलिमेंट अगर स्पर्म के सेल को जाके चिपक गया या Free Oxygen Radicals की मात्रा बढ़ गई तो स्पर्म के क्वालिटी पे इफेक्ट, स्पर्म के क्वांटिटी पे इफेक्ट और स्पर्म के मॉर्फोलॉजी पे इफेक्ट हंड्रेड परसेंट आनी है। इसमें प्लीज़ कोई दो राय नहीं। तो अगर आप क्वेश्चन पूछोगे तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी अगर आदमी फैक्ट्री में काम कर रहा है, कोई भी केमिकल की फैक्ट्री में काम कर रहा है, तो उसका मतलब उसका हंड्रेड परसेंट स्पर्म काउंट कम होगा कि जो बंदे उसमें काम करते हैं उनको इससे इफेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये सारे फ्री ऑक्सीडेंट रेडिकल्स है। इसको लड़ने की क्षमता आप Body के एंटीऑक्सीडेंट्स बढ़ा के कर सकते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स कैसे बढ़ाओगे? सिंपल है, fruit juices, green leafy vegetables, diet changes, dry fruits, walnuts, non-veg अगर आप खाते हो तो eggs, fish, all these things आपको उससे लड़ने की क्षमता दे। काफी बार होता ऐसा है दोस्तों कि आपके डाइट में उस सारे चीज का इंटेक इतना कम है कि तब जाके उसमें लड़ने की क्षमता नहीं रहती और वो स्पर्म काउंट को affect करती। ये चीज एज अ पेशेंट आपको ध्यान रखना। कॉमन अवेलेबल इंफॉर्मेशन जो इंटरनेट पे मिलती है उसमें इतना डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस नहीं होता, इसीलिए इस चीज़ पे हमने ये वीडियो बनाया है।
इस चीज़ को लेके any further questions you can post in our comments, मैं या मेरे कोई टीम मेंबर्स आपको आंसर करेंगे। Thank you so much.